नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi. मित्रों, 21 जून 2020 सूर्य ग्रहण की विशेष तिथि, अमावस्या की विशेष तिथि, हम ऐसा कौन सा उपचार पर विशेष ध्यान देते हुए उस उपचार की संपूर्ण प्रक्रिया को पूर्ण करें ताकि हमारी किस्मत में बदलाव आ सके। असफलता से जूझते हुए जो वर्तमान समय तक हम पीड़ित हैं, परेशान हैं, उससे हम मुक्त हो सकें। मित्रों, इस छोटी सी चर्चा के तहत आज मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हुआ हूं। मित्रों, 21 जून 2020 अर्थात सूर्य अपने राशि के चक्र को घूमते हुए, आपको जानकारी है कि एक मास तक एक राशि में सूर्य विचरण करते हैं और जब जब सूर्य की परिक्रमा में जब जब राहु और केतु सूर्य से कंजक्शन मोड में आते हैं अर्थात युति बनाते हैं, <clears throat> क्षमा चाहूंगा, तो सूर्य ग्रहण की विशेष तिथि का आगमन होता है। अर्थात इस नए वर्ष, इस 2020 का पहला सूर्य ग्रहण जो 21 जून 2020 को मिथुन राशि अर्थात बुध की मिथुन राशि से, जहां बुध वक्र स्थिति में रहेंगे, अपने स्वयं की राशि मिथुन राशि में सूर्य, चंद्रमा और राहु से युतिबद्ध स्थिति में विराजमान रहेंगे, वहीं सूर्य ग्रहण का विशिष्ट तथ्यात्मक एक मुहूर्त काल वाली तिथि 21 जून 2020 को हमारे समक्ष और आपके समक्ष प्रस्तुत होगी। मित्रों, अपनी किस्मत के बदलाव के लिए, सकारात्मक बदलाव के लिए हम ऐसा कौन सा तथ्यात्मक उपचार पर विशेष ध्यान दें? मित्रों, प्रथमतः सूर्य की उपासना पर विशेष ध्यान दें। सूर्य आत्मा, जनक, यश, कीर्ति, सम्मान, समस्त ग्रहों के अधिराजा, अधिपति के रूप में है। सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं। सूर्य ऊर्जावान, प्रकाशवान है। हमारे शरीर में, इस स्थूल शरीर में सूक्ष्म अंश जो परमात्मा का अंश रूपेण आत्मा भी सूर्य का एक अंश के रूप में विद्यमान है। अर्थात सूर्य की प्रकाश, उस ऊर्जा से ही हम ऊर्जावान अर्थात एनर्जाइज होते हैं। और जब सूर्य ग्रहण की इस विशेष तिथि का आगमन होता है तो मित्रों, सूर्य पीड़ित अवस्था में होते हैं। और हमारे हिंदू धर्म संस्कृति में शुरुआती दौर से ही, जब से इस मर्तलोक में जीवन का अस्तित्व रहा है, तब से हमारे हमारे संस्कृति के सापेक्ष जब सूर्य ग्रहण का योग बनता है, जब सूर्य पीड़ित अवस्था में होते हैं, तो हम दान दक्षिणा पर विशेष ध्यान देते हैं, पूजा उपासना करते हैं, उपवास रखते हैं, गंगा स्नान करते हैं, पितरों को याद करते हुए तर्पण करते हैं, पितरों को याद करते हुए हम दान भी करते हैं। मित्रों, हम ऐसा कौन सा उपाय करें कि हमारे किस्मत में चार चांद लग जाएं? समस्त प्रकार की जो असफलताओं का आगमन जो हमारे जीवन में हो रहा है, हम पीड़ित अवस्था में हैं, इससे हम कैसे बाहर निकले? मित्रों, 21 जून 2020 के उस नियत तिथि में ताम्र पात्र में गंगा जल लें और लाल रोली डालें और प्रातः काल सूर्योदय होते ही आप सूर्य को अर्घ दें।
तीन क्लॉकवाइज परिक्रमा करते हुए सूर्य नमस्कार करें। गायत्री मंत्र का आप 108 माला उस विशिष्ट तिथि अर्थात सूर्य ग्रहण की तिथि को 21 जून को आप गायत्री माला, गायत्री मंत्र का जाप आप 108 माला करें। एक माला में 108 आवृत्ति आपको जाप करनी होती है। अथवा सूर्य का बीज मंत्र ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह ओम भूर्भुवः स्वः ओम घृणेः सूर्याय नमः। मित्रों, दोबारा मैं रिपीट करता हूं, ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह ओम भूर्भुवः स्वः ओम घृणेः सूर्याय नमः। इस मंत्र का आप 108 माला जाप करें। मित्रों, दान की प्रक्रिया में जब सूर्य ग्रहण की तिथि 21 जून को सूर्य का प्रिय वस्तु विशेष गेहूं, देशी गुड़, लाल वस्त्र, केसर, तांबा, सोना, अपने इच्छानुसार जो भी दान की जो प्रक्रिया है, कमल पुष्प भी ले सकते हैं, आप लाल चंदन भी ले सकते हैं, आप केसर माणिक्य का भी दान कर सकते हैं। अर्थात मित्रों, इस नियत तिथि को अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार आप सूर्य से संबंधित वस्तु विशेष को खरीद के आप उसे लाल कपड़े में बांध लें और अपने सर से तीन आवृत्ति या पांच आवृत्ति उतारते हुए आप दान करें। गरीबों को दान कर सकते हैं, ब्राह्मणों को दान कर सकते हैं। उस दिन आप उपवास रखें। जिस मुहूर्त काल तक सूर्य ग्रहण अर्थात सूर्य ग्रहण का योग बना हुआ उस मुहूर्त काल तक आप उपवास रखें, अर्थात आप सूर्यास्त तक उपवास रख सकते हैं या एज ए होल डे 21 जून को दिन रात तक आप उपवास रख सकते हैं। गंगा स्नान भी करें। यदि आपके परिक्षेत्र में गंगा हैं, यमुना जी हैं, गंगा जी हैं, तो आप गंगा स्नान करें और पितरों के नाम से तर्पण करें। सूर्य सूर्य को भी अर्घ दें। अर्थात पितरों की तिथि वैसे भी अमावस्या की तिथि को मानी गई है। जब सूर्य पीड़ित होते हैं मित्रों, तो सूर्य की पीड़ाकारी अवस्था में हमारे हिंदू धर्म संस्कृति में ऑलरेडी पहले से ही या हमारी आदत में, हमारे संस्कार में सम्मिलित है कि जब सूर्य पीड़ित होते हैं, अर्थात सूर्य आत्मा है, जनक है, तो समस्या आती है। उस समस्या के निवारण हेतु हम सूर्य की उपासना करते हैं, सूर्य को अर्घ देते हैं, सूर्य से संबंधित वस्तु विशेष का दान करते हैं। मित्रों, बारह प्रकार की राशियों में मिथुन राशि में जहां राहु उच्च की राशि में विराजमान रहेंगे, वहां बुध वक्री रहेंगे और राहु जहां मंगल के मृगशिरा नक्षत्र के रहेंगे, वहां सूर्य भी उसी मिथुन राशि में चंद्रमा के साथ युतिबद्ध होंगे, अर्थात चार ग्रहों की युति बनेगी। मित्रों, विभिन्न राशियों पर इसका कैसा प्रभाव पड़ना है? मित्रों, मेष राशि वालों के लिए तीसरे भाव में सूर्य पहुंच जाएंगे, अर्थात आक्रामकता में बढ़ोतरी होगी, पराक्रम में बढ़ोतरी होगी और धन धान की परिपूर्णता की एक नए तरीके से एक आयाम के रूप में आप नया काम शुरू कर सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए दिक्कत है, पितृ स्वास्थ्य बाधा, कुटुंब बाधा, पारिवारिक बाधा, अशांत का वातावरण, अर्थात 21 जून अमावस्या की और सूर्य ग्रहण की तिथि वृषभ राशि वालों के लिए ठीक नहीं है। मिथुन राशि वालों के लिए थोड़ा सा अलर्ट रहने की आवश्यकता है। नेत्र विकार की समस्या आ सकती है, इरिटेशन में आप आ सकते हैं, अपयश का भय की प्राप्ति हो सकती है, आपके पराक्रम के भाव में कमी आ सकती है। कर्क राशि वाले थोड़े समस्या में रहेंगे, चूंकि अर्थ का अपव्यय होना है। कुटुंब कुल खानदान के सापेक्ष थोड़ी सी आपकी जो स्ट्रेटजी है उसमें कमी आने का संकेतक उस व्यवस्था काल में आप एंट्री कर रहे हैं। सिंह राशि वालों के लिए चूंकि एकादश भाव से मिथुन राशि से युति बन रही है उस सूर्य ग्रहण में, सिंह राशि वालों के लिए अच्छा है, परंतु अपयश और पिता के स्वास्थ्य बाधा का योग बना हुआ है और प्रमोशन हो सकता है सिंह राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों के लिए स्थान परिवर्तन का योग है और जीविका संबंधी व्यवस्था को लेकर स्थान का परिवर्तन हो सकता है। तुला राशि वालों के लिए थोड़ी समस्या आ सकती है, अग्रज भाव से, बड़े भाई बड़े बहन के भाव से समस्या आ सकती है और भाई के भाव से समस्या आ सकती है। भाग्य में उन्नति का योग वर्तमान समय में तुला राशि वालों के लिए नहीं है। वृश्चिक राशि वालों के लिए कर्मदोष का एक अवतरण काल में आप एंट्री कर रहे हैं। पिता का स्वास्थ्य बाधित होगा, पिता के सानिध्य में थोड़ी सी कमी आएगी, पिता से मनभेद, मतभेद और मतांतर का योग बन सकता है। धनु राशि वालों के लिए दाम्पत्य बाधा का पूर्ण योग बनने का उस समय काल में आप प्रवेश कर रहे हैं। आपको अपने पति पत्नी के सहसंबंध को लेकर अलर्ट रहना है। मकर राशि वालों के लिए शत्रुहंता का योग बन रहा है, थोड़ी सी अपयश की प्राप्ति हो सकती है। कुंभ राशि वालों के लिए मानसिक परेशानी और संतान पक्ष और अपनी प्रेम की आसक्ति भाव को लेकर थोड़ी सी चिंता बनी रहेगी। मीन राशि वालों के लिए मातृ बाधा और सुख बाधा का उस योग काल में आ रहे हैं। मित्रों, सूर्य ग्रहण की 21 जून 2020 की विशेष तिथि, जिसमें आपको तंत्र मंत्र और यंत्र के प्रविधि में तांत्रिक विधान में दान की प्रोसेस का इस्तेमाल करें। मंत्र के प्रविधि में बीज मंत्र, सूर्य का बीज मंत्र और गायत्री मंत्र का 108 माला जाप करें और यंत्रनुमा प्रोसेस में आप माणिक धारण कर सकते हैं अपने दाहिने रिंग फिंगर में, अनामिका फिंगर में। गंगा स्नान करें, तर्पण करें, पितरों को याद करते हुए पितरों के नाम से भी आप दान कर सकते हैं। मित्रों, एक छोटी सी व्याख्यान के तहत मैं एस्ट्रोलॉजर Pramil chaturvedi, नमस्कार।